कॉंग्रेस ने एक एक्जिबिशन नहीं लगाई है अपने कारियाले में जहां राजीव गांधी के पूरे जीवन को उस पर दर्शाया गया है दरसल मैं आपको पीछे दिखाना चाहूं अगर केमरे की नजर से तो यहां है हम में हैं राजीव हमारे साथ भाईया पवार हैं आई वाई सी के जनरल सेक्रेटरी उनी से स हम जहेंगे इस पूरी गिलरी को वह में बताएंगे कि दरसल मकसद क्या है और क्या कुछ यहां सजाया गया है हम में हैं राजीव क्यों हम में हैं राजीव का मतलब यह है कि उस हर वेक्ति में राजीव है जो देश को विग्यान के भरोसे पर आगे बढ़ाना चाहता है उन लोगों को देश से जोडने का भारत से जोडने का काम किया है हर उस वेक्ति में राजीव है जो अपने लोगों के साथ में अपना बन के राह है और उनके साथ में जो वेवार उनने किया है और देश को नई उचाई उपर 21 सदी में ले जाने के लिए जो जो भी किया जा आईटी के माध्यम से किया जा सकता है, सारे चीजों के माध्यम से उस रास्ते पर जो चलना चाहता है देश को आगे बढ़ाने के उन सब में राजी हुए इसका मतलि राजी जी के जनम से लेके जो बच्पन के जो फोटो है वो सारे इस सेक्शन में हमारे पास में याँ पर है आप देख सकते सबी बच्पन से लेके नेरु जी के साथ में इंद्रा जी के साथ में सारी फोटो जो आप देख सकते और राजी उजी ने देश के लिए क्या किया है, वो सारी चीजी यहां के देखकर वो भी समझ रहे कि आखिर राजी उजी को क्यों आर्किटेक्ट आप मॉडल इंडिया का जाता था, उनको यह उपादित क्यों दी गए थी, और राजनीती में दूर दूर तक समन्ने रहने के बावजूद भी जब देश के लिए उन्होंने कुछ करने का ठाना, तो उन्हों जो जजबा था, उन्होंने देश को आगे बढ़ाने काम क्या, अपने आप में कितना अतुल निया था, यह वो बातें यहां से समझ के जा रहे है, जो स्विमिंग की टीम है, उसमें भी अपने तरब से मान सम्मान दिया, और देश हर धर्ण से चल सकता है, हर व्यक्ति से चल सकता है, देश सब व्यक्तियों को मिल कर बनाया किसी एक धर्म का निय है, यह जो संदेश उन्होंने दिया, उसको लेके कुछ साजा तस्वीर है यहां पर ही हो, कॉंग्रेस ने यहां पर भी. कॉंग्रेस पार्टी जो है, अपने नेताओं का जो देश के लिए योगदान है, उसका प्रपोगंडा कॉंग्रेस पार्टी ने कभी नहीं किया, हाला कि इतनी बड़ी-बड़ी यह कॉंग्रेस पार्टी के नेताओं ने देश के लिए किया है, और देश को पूरे दुनिया में नाम रोशन किया है, लेकिन जो चीजे आजकल आप देख रहे हैं, कि करना कम है और उसको घुमा फिरा के बहुत बड़ा-बड़ा बताने का जो सिस्टम पूरे देश में आ गया है, आप जान सकते हैं, उस पर हमको नहीं जाना है, लेकिन हमारे नेता ने जिसको कहा जाता है कि आधुनिक भारत का निर्मा था, उन्होंने अपने देश के लिए क्या किया है, यह सारी तस्वीरे अलग लग जगों से लिए गये, जिन एधना अपने बहुत बड़ी बात, इस दीवार पर जो तमाम तस्वीरे हैं, वो बता रही है कि परिवार के साथ किस तरह का गया था, आप देख सकते हैं, बचपन में भी उनको बड़ा, यह देखिये आप नीचे की दो तस्वीर देखिए, बचपन में भी उनको कितना ल करके हमने एक एक सेक्षिन यहां पर पाइलट वाली बुमी का काउंट यह बाबा अनुसनान के अलग है जहां पर कहीं पर हमारे सैटिलेट जहां से लॉंच होते थे वहां की है कोई तस्वीर सी हरीकोटा की है तो यह अलग-अलग तस्वीर है जहां पर जाकर उन्होंने सेल आघे सिर्व है ठीज शेत अच्छियों नियुक्राएम। आबर आट देश की लिए सोल्जरस लड़ते है अचियों जो सेणा लड़ते है जो जवान लड़ते हैं अलग-अलग इस्तों में अक्छानान के है शांति से लाइकी लड़ते हैं आतंगवादियों से लड़ते हुए काम करती है, हमारे अलग-अलग बॉर्डर पे हमारे को रक्षा देने का काम करती है, तो उनसे जाकर उनसे बात करना, उनका मनोबल बढ़ाना, साथी साथ, वो कीन-कीन चीजों का उनको दिक्कत आती है, उसके बारे में समझना, उसको लेकर राजुजी भोती कीनली अब्जर्विशन उनका दौर लगातार जाकर बात करते हैं। उसके पर काम ने किया जा रहा है। आप देख सकते हैं, राजुजी ने लेके, कॉंग्रेस ने लेके 33% का आरक्षन महिलाओ को दिया, और उनको आगे आके प्रतिनीत वह करने का एक मौका दिया। अब लगातार जब भी राजुजी कहीं जाते थे, लोगों के बीच में ज चाहिए क्यानी होना चाहिए। राफल गांधी ने जब इस गिलरी को देखा, आप कह रहे हैं कि पिता के बारे में बेटे से जादा तो कोई नहीं जानता, लेकिन उन्हें भी क्या ये लगा था कि ये तस्वीरें दरसल आई-वाई-सी की तमाम कार्यकरता लेकर कहां से आये, क्योंकि एक पूरा इतिहास स रखा है. जो हम नेता देख रहे हो तो जब तक हजारों के भीडने होती बाती नहीं करते हैं. तो आप देख सकते हैं कि गांधी परिवार जो है पहले से लोगों के बीच में, लोगों के सुनने के लिए कितनी भी लोग रहे, इंट्रेक्शन करने के लिए कितनी भी लोग रहे, उनक कि अगर आप मुझसे पूछे तो सबसे बड़ी अगर उनके कोई देन थी कंपूर्टर रिवुलेशन तो था ही था लेकिन सबसे बड़ी देन थी पंचायती राज तो गाव तक सीधा पैसा गाव तक जाए और वहां से वहां आसपास खर्चा हो जो वह कहते थे कि एक रुपय निकलता है और पंदरा पैसे खर्च होते है पचासी पैसे उसमें से कम हो जाते है तो उन्हों सबसे बड़ा काम किया है तो पंचायती राज का उसके बाद में टिलीकॉम रिवलुशन है आप देखो हम सब के आद में जो मोबैल है वो आज उनक की नेशनल पॉलिशी उन्होंना बनाया ओमने इंपवर्मेंट पे बहुत सारा काम हो थर्टी परसेंट का जो यह दी रिजर्विशन दिया हो कॉंग्रेस पार्टी ने गवर्नांस में जो आईटी लाया गया है वो उनके माध्यम से राइट टु एजुकेशन के हर एक बच इंचन योजनाई बनाई उसके पात में नंगेशन कूल थो पूरे देश में नोगेशन करक का इन अपने अपने माध्यम से बना इज मों नेचेंव से बनाै तो इतने सारे चीज ए एक बिजनेरी वेक्तिधी देश के सबल्दा नेथ है ञर तो क्या हो सकता है झाल झाल जब विदेश के दोफरे पर जाते थे या डायलोग होते थे आपस में अलग-अलग देशों के उ सारी तस्वीर हैं ताहिक टोफरेश ने की पिडिल कैस्टो जी एष्त तक झाल झाल गांधी परिवार के लिए पूरे देश के लिए यह दुर्भाग के की बात थी कि एक ऐसा लीडर जो विजनरी लीडर थे जो देख कर पूरे देश के लिए उन्हों ने अपने कम समय में इतना काम किया अपने एक टिन्यूर में इतना काम किया उसको खोने का जो दर था सिब गांधी परिवार के साथ-साथ पूरे देश को था पूरे कॉंग्रेस परिवार को था क्योंकि अगर वो और भी रहते तो शायद देश के लिए बहुत बड़ा काम करके जाते इतना पूरा विश्वास हम सब को है और जो चीज उन्होंने जबकि वो शुरुआती दिनों में थे जब वो राजनीती में आये तब उनका राजनीती से लेना देना नहीं था उस वक्त उन्होंने देश के लिए इतना कुछ काम कर दिया और वो अगर जिन्दा रहते तो शायद पता नहीं और हमारे देश को कितनी मदद मिलती आगे बढ़ने के तो इंडियन यूद कॉंग्रिस ने राजीव गांधी की तमाम इसमिर्टियों को सहच के इस गेलरी में रखा है और इन तस्वीरों के जरीए ये बताने की कोशिश की है कि दरसल राजीव गांधी ने इस देश के निर्मार में क्या कुछ योगदान दिया है तमाम तस्वीरे हैं और इन तस्वीरों के जरीए हमने आपको दिखाया कि राजीव गांधी के बच्चपन से लेकर एक परधान मंत्री के तौर पर किस तरह का योगदान रहा देश के लिए और क्या कुछ उन्होंने अपने परधान मंत्री काल में इस देश के लिए को विजन दिया है और उसी विजन उसी लेगेसी को राहूल गांधी आज आगे बढ़ा रहे हैं आईवाईसी का संदेश यही है कि राजीव गांधी के नाम को आप मिटा नहीं सकते और इसी लिए आईवाईसी कह रहा है कि हम में हैं राजीव दिल्ली से कैमरा परसन आकार के साथ विर्जा शाकिर अलिबेक सन्नाइस न्यूज